प्रश्न संख्या सात, यदि पंद्रह गिलास दूध का आयतन चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर हो तो आठ गिलास दूध का आयतन क्या होगा? तो प्रश्न सात तो दिया हुआ है पंद्रह गिलास पंद्रह गिलास दूध का आयतन पंद्रह गिलास दूध का आयतन कितना दिया हुआ है, बराबर है चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर। तो पंद्रह गिलास दूध का आयतन है चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर। तो पंद्रह गिलास दूध का आयतन दिया हुआ है, आठ गिलास दूध का आयतन ज्ञात करना है। तो पहले एक गिलास दूध का आयतन निकाल लेते हैं। तो एक गिलास दूध का आयतन पहले हम निकालेंगे। तो लिखेंगे एक गिलास दूध का आयतन बराबर हो जाएगा चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर भागा पंद्रह। तो पंद्रह गिलास दूध का आयतन दिया हुआ है चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर। तो एक गिलास दूध का आयतन हो जाएगा चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर बटा पंद्रह, यानी पंद्रह से भाग दे देंगे तो एक गिलास दूध का आयतन निकल जाएगा। तो एक गिलास दूध का आयतन हो जाएगा चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर बटा बटा पंद्रह। तो पंद्रह गिलास दूध का आयतन दिया हुआ है चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर, तो एक गिलास दूध का आयतन पहले हम निकाल लेंगे पंद्रह से भाग दे करके। तो अब पूछ रहा है आठ गिलास दूध का आयतन, तो हम लिखेंगे आठ गिलास दूध का आयतन बराबर हो जाएगा चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर बटा पंद्रह गुना आठ, ठीक है। तो एक लीट एक गिलास दूध का आयतन है चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर बटा पंद्रह, तो आठ गिलास दूध का आयतन हो जाएगा चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर बटा पंद्रह गुना आठ, यानी आठ से गुना कर देंगे तो चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर बराबर देखिए कितना लीटर हो जाएगा, तो चार लीटर जोड़ पाँच सौ बटा एक हज़ार लीटर, ठीक है। इसको पहले हम लीटर में बदल लेते हैं, चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर को लीटर में बदल लेते हैं, तो चार लीटर जोड़ पाँच सौ मिलीलीटर को लीटर में बदलेंगे तो हो जाएगा पाँच सौ बटा एक हज़ार, यानी मिलीलीटर को लीटर में बदलना है तो एक हज़ार से भाग देना होगा, तो चार लीटर जोड़ पाँच सौ बटा एक हज़ार लीटर, ठीक है। तो देखिए दो शून्य से दो शून्य कट गया, यानी कितना आ गया, ये हो गया चार लीटर जोड़ पाँच बटा दस, तो पाँच को दस से भाग देंगे, पाँच को दस से भाग देंगे तो हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच लीटर, ठीक है। पाँच को दस से भाग देंगे यानी एक पे एक शून्य से भाग दे रहे हैं तो दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, यानी पाँच के पहले दशमलव लगाएंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, तो चार लीटर जोड़ शून्य दशमलव पाँच लीटर, तो ये हो गया चार दशमलव पाँच लीटर, ठीक है, चार दशमलव पाँच लीटर। तो चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर कितना हो जाएगा, चार दशमलव पाँच लीटर। तो इसको हम लिख देंगे चार दशमलव पाँच लीटर बटा पंद्रह गुना आठ, ठीक है। तो देखिए पंद्रह से इसको भाग देंगे तो पंद्रह से इसको काट देंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस और दशमलव है बीच में ही, देखिए चार दशमलव पाँच है तो यहाँ पे हम दशमलव देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है तो शून्य दशमलव तीन हो गया, यानी हो गया शून्य दशमलव तीन लीटर गुना आठ। तो पंद्रह से चार दशमलव पाँच को काटेंगे तो कितना हो जाएगा, शून्य दशमलव तीन, पंद्रह तिया पैंतालीस होता है तो दशमलव है बीच में तो तीन के पहले दशमलव दे देंगे तो शून्य दशमलव तीन हो गया, यानी शून्य दशमलव तीन लीटर गुना आठ, तो कितना हो जाएगा आठ तिया चौबीस, देखिए आठ तिया चौबीस, तो दशमलव के बाद एक अंक है यानी यहाँ पे दशमलव देंगे तो दो दशमलव चार लीटर, दो दशमलव चार लीटर आ गया। अब इसको लीटर और मिलीलीटर में बदल लेते हैं, तो देखिए दो दशमलव चार लीटर, तो ये हो जाएगा, तो दो लीटर तो पहले ही हो गया, यानी दो लीटर जोड़ दशमलव चार लीटर, इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, दो दशमलव चार लीटर को हम लिख सकते हैं दो लीटर जोड़ दशमलव चार लीटर। तो दो लीटर तो ठीक है पहले से ही है, चार लीटर को मिलीलीटर में बदल लेंगे, यानी दशमलव चार लीटर को मिलीलीटर में बदलेंगे तो एक हज़ार से गुना देना पड़ेगा, क्योंकि एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होता है, तो दशमलव चार लीटर को मिलीलीटर में बदलने के लिए एक हज़ार से गुना करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया दो लीटर जोड़ दशमलव चार, यानी चार बटा दस लिख लेंगे गुना एक हज़ार। तो दशमलव चार है यानी दशमलव के बाद एक अंक है, तो बटा में एक पे एक शून्य देंगे, तो एक शून्य से एक शून्य कट गया, ठीक है। तो ये हो गया दो लीटर और चार गुना सौ, चार सौ मिलीलीटर। तो इस तरह हम इसको लीटर और मिलीलीटर में बदल देंगे, तो बराबर लिख लेंगे दो लीटर चार सौ मिलीलीटर, दो लीटर चार सौ मिलीलीटर। तो इस तरह हम इसको हल कर लेंगे। तो पहले चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर को लीटर में बदल लेंगे तो हो जाएगा चार दशमलव पाँच लीटर, ठीक है। तो पंद्रह से इसको काट देंगे तो शून्य दशमलव तीन बार में कटेगा, तो शून्य दशमलव तीन लीटर गुना आठ कितना हो जाएगा, दो दशमलव चार लीटर। अब दो दशमलव चार लीटर को लीटर और मिलीलीटर में इस तरह लिख देंगे, दो लीटर चार सौ मिलीलीटर, यानी दशमलव चार हो जाएगा चार सौ मिलीलीटर, ठीक है। दशमलव चार लीटर कितना बन जाएगा, चार सौ मिलीलीटर। तो इसका उत्तर हो जाएगा दो लीटर चार सौ मिलीलीटर, यानी आठ गिलास दूध का आयतन हो जाएगा दो लीटर चार सौ मिलीलीटर, इसका उत्तर। तो आठ गिलास दूध का आयतन कितना हो जाएगा, दो लीटर चार सौ मिलीलीटर।